ध्यानमूलं गुरोर्मूर्ति, पूजामूलं गुरुपदं, मंत्रमूलं गुरुर्वाक्यं, मोक्षमूलं गुरुकृपः। परम पूज्य श्री साहेब जी, पूजनीय संत समाज, सम्माननीय सज्जनों एवं देवियों, जीवन हमारा कुछ मूल तत्वों से बना हुआ है और उनको जब हम पालन करते रहते हैं तो जीवन की गाड़ी एकरस आगे बढ़ती रहती है, कोई विघ्न बाधा विशेष नहीं आती है और व्यवहार परमार्थ दोनों हमारा समुज्ज्वल होता जाता है। उन्हीं चीज़ों की जब कमी हो जाती है तो पर तो फिर बड़ी अव्यवस्था हो जाती है, कष्ट होता है जीवन को जीने में, व्यवहार को करने में और मन में भी बड़ी पीड़ा होती है। तो मूल तत्व क्या हैं जिनके कारण हमारा जीवन खुशहाल बना रहता है? उनको हम चार भागों में बांटते हैं, उन्हीं पर थोड़ा-थोड़ा विचार करते हैं। पहली बात है शारीरिक स्वास्थ्य, दूसरी बात है आर्थिक मजबूती, तीसरी बात है parivarik Prem और चौथी बात है man ki shanti. इन चारों की बहुत ज़रूरत है, किसी एक को काट देने से काम नहीं चलेगा, चारों का होना ज़रूरी है। जैसे खाट के चार पाए होते हैं, कुर्सी के चार पाए होते हैं और उन चारों में से किसी एक को काट देने पर, टूट जाने पर हम उस पर बैठ नहीं सकते, उस पर सो नहीं सकते हैं आराम से। इसी प्रकार ये ज़िंदगी है हमारी, इनमें से हम किसी एक को भी झुठला नहीं सकते हैं। सबका अपना बहुत बड़ा स्थान है और जीवन को सुव्यवस्थित बनाने में, सुखी बनाने में इन चारों की अपनी अहम भूमिका है। पहली बात है शारीरिक स्वास्थ्य। हर इंसान को शरीर स्वस्थ रखना चाहिए।
स्वस्थ शरीर में ही परमात्मा का वास होता है। स्वस्थ शरीर का मतलब केवल बाहर का हार्डवेयर ही नहीं, अंदर का भी उसी में जुड़ा हुआ है, मन का सिस्टम। तो शरीर स्वस्थ कैसे रहे? स्वास्थ्य तो सब लोग चाहते हैं। कौन ऐसा व्यक्ति होगा जो कहेगा कि नहीं, मुझे तो रोगी रहना अच्छा लगता है? सब लोग चाहते हैं हम शरीर से स्वस्थ रहें, मन से प्रसन्न रहें, धन से मजबूत रहें और मन में भी शांति रहे। लेकिन चाहने मात्र से थोड़े कुछ हो जाता है। चाहने के बाद उसके लिए पुरुषार्थ करने की ज़रूरत होती है। तो शारीरिक स्वास्थ्य के लिए क्या पुरुषार्थ करना चाहिए? हर चीज़ के लिए कुछ करना पड़ता है और कुछ नहीं करना पड़ता है। जो निगेटिव तत्व हैं उनको छोड़ना पड़ता है और जो पॉजिटिव हैं, सकारात्मक और लाभकारी चीज़ों को अपनाना पड़ता है। शारीरिक स्वास्थ्य के लिए सबसे पहले हमें ये ध्यान देना चाहिए कि क्या नहीं करना है। अक्सर उल्टा काम करके हम लोग बहुत अपने को तबाह कर लेते हैं। नशीली चीज़ें शरीर के लिए पूरी तरह से हानिकारक हैं। पान, बीड़ी, सिगरेट, तंबाकू, शराब, गांजा, भांग, इन सब चीज़ों से सर्वथा दूर रहना चाहिए। इनसे कभी भी किसी का कोई हित नहीं होता है, सदैव केवल अहित ही होता है। शरीर तो रोगी होता ही है, साथ-साथ पैसे भी बर्बाद होते हैं, बच्चों के संस्कार खराब होते हैं, माँ बहनों को बहुत पीड़ा होती है और हमारा समाज, और समाज ही नहीं राष्ट्र के साथ हम बहुत बड़ा द्रोह करते हैं। हमारी ज़िंदगी केवल हमारी नहीं है, हम बहुतों से जुड़े हुए हैं और हमसे बहुत लोग जुड़े हुए हैं। अगर हम अपने स्वास्थ्य के लिए, अपने जीवन के लिए अत्याचार कर रहे हैं तो हम बहुतों के साथ कर रहे हैं। हम अगर गलत खान-पान अपना करके रोगी बन करके पड़े हुए हैं, हमारे साथ बहुत लोग तो परेशान हो रहे हैं। अब स्वाभाविक प्रारब्धवश तकलीफ आ जाए, रोग आ जाए तो ये अलग बात है, मजबूरी है। लेकिन अगर हम अपने कर्मों को बिगाड़ रहे हैं, जानबूझ करके गलत खान पान अपनाते हैं, चाल चलन अपनाते हैं और रोगी हो करके फिर पड़े हुए हैं, घर का सारा पैसा हमारे ही शरीर के स्वास्थ्य में जा रहा है, घर के सब लोग हम में ही सब उलझे हुए हैं, तो हम कितना लोगों का नुकसान कर रहे हैं ना।
इसलिए शरीर को स्वस्थ रखने के लिए हमें सावधान होना चाहिए। उचित नियम संयम का पालन करें। समय से सोना, समय से जागना, उचित खान पान अपनावें, संतुलित खान पान रखें। सब लोग खाते हैं, दिन में दो दो नहीं, तीन नहीं, चार चार बार भी कोई कोई खाते हैं, लेकिन बचपन से बुढ़ापे तक खाते हुए भी ये नहीं पता उनको चल पाता है कि कितना खाना चाहिए, क्या खाना चाहिए, कब खाना चाहिए। उल्टा पलटा असमय में अनर्गल चीज़ें ज़्यादा मात्रा में खा करके हम बीमार हो जाते हैं। एक बार गुरुदेव जी इधर फैजाबाद तरफ थे, एक आश्रम में थे, एक साधु आए और लेट गए। गुरुजी के साम काम कमरे में ही आकर के लेट गए। गुरुजी ने कहा कि यहाँ क्यों लेट गए? कहें का करी साहब, ज़्यादा खा ली ना, पेट बहुत फूला हुआ है। तो कहें ज़्यादा क्यों खा लिए? कहें साहब नीक लागत है। अब नीक लगता है तो इतना खा लें कि कांखते रहें और ना बैठे रहा सो ना खड़े रहा सो, ये कोई तरीका हुआ? पाँच मिनट का, दो मिनट के स्वाद में पढ़ करके हम घंटों अपना समय बर्बाद करते हैं, परेशानी उठा करके। काहे को इस जीभ के प्रलोभन में पड़ करके ज़्यादा खाते हैं? लोग तो यही मानते हैं कि ज़्यादा खाने से शरीर स्वस्थ रहता है। ऐसा नहीं है। चूल्हा में ज़्यादा लकड़ी ठूंस दो तो क्या बढ़िया जलेगी? एक संतुलित मात्रा में लकड़ी लगाएंगे तब खुल करके जलेगी और आंच लगेगी। इसी प्रकार पेट में ज़्यादा जब डाल देंगे तो वो ज़्यादा ताकत नहीं देगा, वो हमें कई बीमारी का कारण बनाएगा। धीरे से कब्ज बनेगी, फिर गैस अनेक प्रकार की बनेगी और फिर हम रोगी बनेंगे। देखिए, बाहर गाड़ी, कोई भी गाड़ी चलाओ तो वो गाड़ी ज़्यादा अच्छी मानी जाती है जो चले ज़्यादा और तेल कम खाए। लेकिन शरीर रूपी गाड़ी के लिए उल्टा लोग करते हैं, काम कम करे और तेल ज़्यादा खाए, यही करते हैं ना। खूब कीमती से कीमती चीज़ें ज़्यादा से ज़्यादा खाओ और लेटे रहो, काम ना करना पड़े। ये शरीर को स्वस्थ रखने का तरीका नहीं है। शरीर को परिश्रम देना चाहिए, सबको मेहनती होना चाहिए और संतुलित खान पान रखें, संतोषपूर्वक खाएं, पवित्र चीज़ें खाएं और अपनी कमाई का खाएं, नाजायज़ नहीं। बहुत काजू किशमिश, मेवा, घी, दूध, दही खाने से स्वस्थ रहेंगे आप, ऐसी बात नहीं है।
सदगुरु अभिलाष देव जी कहा करते थे, उनके तो विचारों में तन और मन, पेट और मन, संतुलित आहार, कम खाओ गम खाओ, इन विषयों पर तो बराबर प्रवचन होते ही रहते थे। कम खाओ गम खाओ, कम खाओ तो डॉक्टर के पास नहीं जाना पड़ेगा और गम खाओ तो पुलिस के पास जाना नहीं पड़ेगा। कितना बढ़िया है। और शरीर भी ठीक, पैसा भी बचेगा और कलह भी नहीं होगा और तकलीफ नहीं होगी शरीर में, रोग नहीं लगेगा। इसलिए खान पान की सावधानी रखें। एक सज्जन थे, जब उनको दूध दही ना मिले तो बहुत पछताते थे। फिर कहें कि क्या करें, आगे घी न पाछे दही, कौन हाल भोजन की कही। घी दूध दही मिला ही नहीं, क्या भोजन खाना। अब घी दूध दही बड़े हो गए, आप छोटे हो गए। जो मिले प्रसन्नता पूर्वक वही में सारी विटामिन समझिए। एक महात्मा थे, गुरुदेव जी के पास एक बार आए। वो बाहरी थे, घूमते रहते थे। घूमने का मतलब ये नहीं है कि वे कोई घूमने वाले संत गलत होते हैं, लेकिन अब गलत कोई भी अपने स्वभाव को बनावे तो चाहे घूमने वाला हो या स्थायी रहने वाला हो, कोई भी गलत हो सकता है। तो वे आए, गुरु जी के पास बैठे और कहे कि साहब, अच्छे स्वास्थ्य के लिए क्या खाना चाहिए? गुरुदेव जी ने कहा कि जो आराम से मिल जाए और भूख लगने पर जितना रुचे पिचे उतना खा लें, उसी में शरीर स्वस्थ रहेगा। उनको लगा कि ये महाराज जी नहीं जानते हैं शरीर स्वस्थ रखने के लिए कितना और क्या खाना चाहिए। तब उन्होंने अखबार की एक लंबी कटिंग निकाली, उसमें लिखा था कि इतना फल, इतना दूध, इतना दही, इतना घी, इतना, अ, मेवे, इतनी मिठाई, इतना पनीर और इतना इतना सब खाओ तब स्वस्थ रहेंगे। गुरुदेव जी ने कहा कि भैया अगर ऐसे खाना है तो ये कपड़ा उतार दो साधु का और जाओ कहीं मेहनत करो, कमाओ खूब, पैसा इकट्ठा करो और खाओ, और फिर खाओ, फिर बीमार पड़ो, क-, इलाज के लिए भी इकट्ठा रखना और फिर डॉक्टर को दो। और साधु हुए हो तो संतोषपूर्वक जो मिले वही खाओ, भजन करो। ये खाने का शौक रखोगे तो साधना नहीं हो पाएगी। शरीर को चलाने के लिए हम खाते हैं कि खाने के लिए जीते हैं?
जीने के लिए खाओ, दवाई रूप में, औषधि रूप में, दिखावा में नहीं। जीभ की चटोरी में पड़ेंगे, इंद्रियों के लोभ मोह में पड़ेंगे, तब हम धोखा खाएंगे और यहीं पर फिर पाप होता है। पाप क्या है? पाप कहीं अलग रखा तो है नहीं कि ऊपर कूद करके हमारे ऊपर चढ़ जाता है। हम खुद असावधानीवश, अज्ञानवश, प्रलोभनवश, आसक्तिवश अन्यथा जो करते हैं वही पाप बन जाता है। समझदारी, विवेक, विचार और अपने और दूसरे का हित ध्यान में रख करके अगर काम करेंगे तो फिर वो पाप नहीं होगा, वही पुण्य हो जाएगा। उसी में अपना और दूसरों का लाभ होगा, मानसिक और शारीरिक सब कुछ प्रकार सब लाभ होगा और फिर यही पुण्य है। तो मैं कह रहा था कि सुखी जीवन जीने के लिए शरीर को स्वस्थ रखें और शरीर स्वस्थ रखने के लिए मेहनत करना चाहिए। जो जहाँ जिस योग्य है, कोई सर्विस करता है वहाँ पूरी ड्यूटी निभावे। आजकल लोग यही चाहते हैं कि सरकारी नौकरी मिले और सरकारी नौकरी का मतलब वे मानते हैं कि काम ना करना पड़े और जाएं, खूब पैसा मिले, पूरी तनख्वाह लेते रहें। एक अध्यापक थे तो गुरुजी के पास आए। गुरुजी ने पूछा कि क्या करते हो? कहें साहब नौकरी मिल गई है। कहें कहाँ मिली है? कहें वो दूसरे ज़िले में पढ़ाने की स्कूल में नौकरी मिली है। तो गुरुजी ने कहा कि तो वहाँ जाना पड़ता होगा रोज़? कहें नहीं साहब रोज़ नहीं जाना पड़ता, सप्ताह में दो बार चले जाते हैं, हो जाता है। तो कहा कैसे हो जाता है, जब स्कूल में ड्यूटी लगी है पढ़ाने की तो सप्ताह में दो दो बार में कैसे काम बनता है? कि नहीं साहब हो जाता है। तब गुरुदेव जी ने उनको डांटा कि या तो रोज़ जाओ, चाहे वहाँ कमरा लेकर के रहो या यहाँ से जाओ, जब तनख्वाह लेते हो तो फिर रोज़ जाओ और नहीं तो रिजाइन दो, मत करो नौकरी। और ये केवल जा करके वहाँ एक दिन और फिर तनख्वाह पूरी लेते रहना, ये पाप ना करो, नहीं इससे सुखी नहीं रहोगे। लोग तो यही मानते हैं ना कि हम अब नौकरी मिल गई है, अब हमें तनख्वाह मिलेगी, अगर अलग से कुछ काम करवाना है तो हमें अलग से पैसा दें लोग। एक सज्जन थे, वो स्कूल जाते थे और कोट टांग देते थे अपनी और सोते थे और फिर तनख्वाह ले लेते थे। वो कोट टांगने का पैसा लेते थे वहाँ। ये सब गलत है। इससे ना हमारे मन में शांति रहेगी और ना वो प्राप्त पैसे से हमारा घर परिवार खुशहाल हो सकता है। इसलिए हमें अपने जीवन को व्यवस्थित बनाए रखने के लिए अपने कर्मों को ठीक करना पड़ेगा।
तो पहली बात है शारीरिक स्वास्थ्य। अच्छा रहन सहन अपनावें, अच्छे खान पान को अपनावें और शरीर से परिश्रम करें। परिश्रम करने से स्वाभाविक सबका मन कतराता है, मन होता है कि काम ना करना पड़े, लेकिन काम करने से नुकसान नहीं होता है, फायदा होता है। कई फायदे होते हैं। पहली बात फायदा यह है कि हमारा शरीर स्वस्थ रहता है। दूसरा फायदा यह है कि हमारा मन प्रसन्न रहता है। जो व्यक्ति काम नहीं करता और दूसरे घर के लोग काम कर रहे हैं और ये लेटे बैठे मोबाइल चलाते हैं, तो उनके मन में कभी प्रसन्नता नहीं रहेगी। खुल करके वे अपने ही पत्नी से, बच्चों से वो आंख मिला के बात नहीं कर सकेंगे, उनको आत्मसम्मान नहीं रहेगा, क्योंकि वे स्वयं जी चुराते हैं, उनके अंदर वो आलस का पाप बसा हुआ है। तो मन को प्रसन्न रखने के लिए भी परिश्रम करना चाहिए और घर का काम हो जाता है। जो काम बहुत ज़रूरी है, साफ सफाई का और घर के अनेक व्यवस्थाओं का, जब हम काम करेंगे, परिश्रम करेंगे तो काम निपट जाएंगे। घर के लोग खुश रहेंगे हमसे, हम तो खुश रहेंगे ही, घर के लोग भी खुश रहेंगे। तो इस प्रकार से अनेक फायदे हैं। सबको यथाउचित अपने अपने क्षेत्र में खूब परिश्रमी होना चाहिए। बिना परिश्रम किए आप शरीर से स्वस्थ नहीं रह सकते हैं। थक जाना चाहिए, इतना काम करें कि रोज़ थक जाएं आप, और तब अच्छी नींद आएगी। और काम नहीं करेंगे, शरीर स्वस्थ भी नहीं रहेगा, नींद भी नहीं आएगी, भोजन भी नहीं पचेगा, मन भी खुश नहीं रहेगा, लोग भी मुंह फुलाए रहेंगे और घर कबाड़ खाना बना रहेगा। आए गए लोगों का स्वागत ही नहीं हो पाएगा, कोई आना ही नहीं चाहेगा। सब प्रकार से हानि ही हानि तो है। इसलिए शरीर को स्वस्थ रखने के लिए उन सारे सिस्टमों को अपनाना चाहिए। दूसरी चीज़ है आर्थिक मजबूती। शरीर तो किसी का स्वस्थ हो, लेकिन अब पैसे ही नहीं है, धन की बड़ी कमी है और एक एक चीज़ के लिए हम हैरान होते रहते हैं। घर में कोई मेहमान आ गया तो उनके स्वागत करने के लिए भी पैसे नहीं हैं, बाल बच्चों को पढ़ाने के लिए नहीं हैं, कोई तकलीफ़ में पड़ गया, तबीयत ख़राब हो गई तो पत्नी बच्चों के लिए हम उनका इलाज अच्छे नहीं से करा पाते हैं। कितना मन में पीड़ा होती है। तो अर्थ की व्यवस्था होना चाहिए। अर्थव्यवस्था होगी कैसे? देखो, कितना हम कमाते हैं इसका ज़्यादा महत्व नहीं है। ज़्यादा महत्व है कमाए हुए धन का कैसे उपयोग करते हैं।
कुछ लोग पाँच हज़ार रुपये महीने में कमा करके भी घर को अच्छा से चला लेते हैं और कुछ लोग होते हैं जो पचास हज़ार रुपया कमा करके भी कमी का अनुभव करते रहते हैं। उनको सब समय ये कमी महसूस होती रहती है कि ये नहीं है, वो नहीं है, कैसे करें बच्चों के लिए, घर के लिए, अपने लिए। अपना मैनेजमेंट वैसा करें। उतने पांव पसारिए जितनी लंबी सौरी। सौरी मतलब रजाई। तो अब जितनी बड़ी हमारी चादर है, रजाई है, उतने पैर फैलाओ। ताकत कम गुस्सा है ज़्यादा, या तो बात पिटाए की। पैसा कम खर्चा है ज़्यादा, या तो बात बिकाए की। हमारे पास शक्ति नहीं है, ताकत कम है और गुस्सा बात बात में करते हैं तो क्या होगा, पीटे जाएंगे कहीं। और पैसे की कमी है, आवक कम है और खर्चे इतने ज़्यादा बढ़ा लिए हैं कि अब कमी लगी रहती है, तो क्या होगा, बिकेंगे, कर्जदार बनेंगे और संतापित रहेंगे। एक सज्जन थे, वो नौकरी करते थे। अब महीने की अंतिम तारीख को जब वेतन मिले तो उसके पहले ही इतना वो दुकान से उधार सामान ले आते थे कि जैसे ही उनको सैलरी मिलती थी उसके दूसरे ही दिन उनका सारा पैसा ख़त्म, पीछे का हिसाब चुकाने में ही ख़त्म। अब आगे आने वाले महीने में कैसे चलाएंगे? ऐसे व्यक्ति कभी सुखी रहेंगे? ऐसा कुछ सिस्टम अपना रखें कि पीछे का कोई कर्ज ना हो, आगे के लिए कम से कम महीना भर के लिए हमारे पास खूब पैसे हों। खूब का मतलब कि इफरात खर्च करने के लिए नहीं, बल्कि जितना हमारी ज़रूरत है उससे ज़्यादा हम बचा करके रखें। हम जितना खर्च करते हैं महीने में केवल सब समाप्त ना कर दें, कुछ बचा करके रखें। तो इस प्रकार से जब हम अपनी व्यवस्थाओं को संभाल करके रखेंगे तो सिस्टम सब ठीक रहेगा, मन को संतोष रहेगा, हम निर्भय रहेंगे। नहीं तो बड़ी चिंता होगी, और चिंता ऐसी डाकनी काढ़ कलेजा खाए, और डॉक्टर बेचारा क्या करे, कहाँ तक सुई लगाए। <laughs> ये चिंता में आदमी देखते नहीं है सब चीज़ ठीक है, बना बनाया मानवा बिना बुद्धि बेतूल, कहा लाल ले कीजिए बिना बास का फूल। अगर अंदर में सद्गुण नहीं है, जीने का ढंग सही नहीं है, तो बना ठना आदमी बाहर से सुंदर चमकता दमकता दिखता है और सूटेड कूटेड बूटेड है और अच्छे शानो शौकत से रहता है, लेकिन जीने का सही ढंग नहीं है, तो अंदर से वो चिंताक्रांत रहेगा, भयभीत रहेगा, शोकित रहेगा। डॉक्टर क्या करेगा? कौन इंजेक्शन लगा करके आपको सुखी बनाएगा?
इसलिए हम अपने अर्थव्यवस्था पर भी ध्यान रखें। थोड़ा दूसरों की नकलबाजी नहीं होनी चाहिए कभी भी। जब खान पान सही रखेंगे, स्वास्थ्य सही रहेगा तो परिश्रम कर सकेंगे, पैसे कमा सकेंगे। और जब स्वस्थ रहेंगे तो डॉक्टर के पास बहुत भागना नहीं पड़ेगा, तो पैसे बचा सकेंगे। और जब सही समझदारी रखेंगे, कहीं विवाद कलह नहीं पड़े, विवाद कलह में नहीं पड़ेंगे तो किसी मुकदमे और कचहरी में पुलिस को देना नहीं पड़ेगा, तो उधर से भी हमारी बचत होती रहेगी। और घर में सादे ढंग से जीना हमें आना चाहिए, थोड़े में सहज रूप से सादा सिंपल जीवन जीते हुए जिए, तो ये है अच्छे सुखी जीवन जीने का राज। सादा जीवन, उच्च विचार। जिंदगी हमारी सादगी पूर्ण होनी चाहिए और विचारों में उच्चता हो, महानता हो, दिव्यता हो। बाहर से भले हमारे कपड़े सादे सिंपल हों, लेकिन भीतर में हमारे अंदर सोने चांदी और हीरे मोती जैसे स्वर्णिम विचार होने चाहिए कि हम जो बोल दें लोग सुनने को आतुर रहें, जहां हम चले जाएं लोग हमसे मिलने को आतुर रहें, जहां से हम चलें लोग सोचें कि आज ये चले जा रहे हैं, हमारा घर सूना हो जाएगा। जहां पहुँचे लोगों को खुशी मिले कि आपका आना हमारे घर की बाहर आना हो गया, खुशी आ गई। ऐसा हमारा व्यक्तित्व होना चाहिए। और ये रुपए पैसे से नहीं होता है, अपने विचारों को बनाने से होता है। तीसरी चीज़ है parivarik Prem. शरीर स्वस्थ हो, धन भी खूब हो, लेकिन घर में कलह हो, पति पत्नी में आपस में बात ही ना होती हो, तो क्या घर सुखी रहेगा? भाई भाई एक साथ बैठ के भोजन न कर सकें, पिता और पुत्र एक दूसरे के सामने नहीं पड़ते हैं, सास बहू में एकदम सांप और न्योले का हिसाब रहता है, ननंद भावज एक दूसरे को देखना नहीं चाहते हैं। ननंद भावज का तो अर्थ ही होता है ना आनंद, उसे कहते हैं ननंद। तो भाभी से आनंद ना हो तो उसे कहते हैं ननंद। लेकिन सब जगह ऐसा नहीं होता है। कितनी ननंद भावज ऐसी होती हैं कि सगी बहन से ज़्यादा एक दूसरे को चाहती हैं, प्रेम रखती हैं।
तो ये प्रेम होना चाहिए, ये शब्दों में नहीं पढ़ना है कहीं। जिसके अंदर समझदारी होगी, अगले व्यक्ति की कीमत को समझेंगे, संबंधों की मिठास को समझेंगे और जीने का सही तरीका अपनाएंगे, वही आनंद होगा। तो parivarik Prem होना चाहिए, सब एक दूसरे के साथ मिलजुल करके रहें, जितना हो उतने में संतोषपूर्वक गुजारा करें। अपनी अपनी बहुत इच्छाएं कामनाएं बढ़ा करके रखेंगे तो parivarik Prem नहीं रहेगा। किसकी किसकी इच्छा को पूरा किया जा सकता है? सदगुरु Kabir ने कहा है एक जगह कि संतों घर में झगड़ा भारी, रात दिवस मिल उठ उठ लागे, पांच ढोटा एक नारी। न्यारो न्यारो भोजन चाहे, पांचों अधिक सवादी। कोई काहू का हटा न माने, आप ही आप मुरादी। दुर्मति केर दोहागिन मेटे, ढोटहि चाप चपेरे। कहें Kabir सोई जन मेरा, जो घर की रार निबेरे। साहब कहते हैं संतो घर में झगड़ा भारी, घर में बहुत बड़ा भारी झगड़ा मचा हुआ है। बाहर घर का झगड़ा तो समाप्त होना ही चाहिए, लेकिन हमारा असली घर केवल ये ईंट पत्थर का घर नहीं है। हमारा असली असली घर हमारा दिल है, हमारा अंतःकरण। बाहर तो लोग हैं, सबके अपने अपने जीने का ढंग है, अपनी अपनी सोच है, अपने अपनी स्वभाव और रुचियां हैं, वहाँ कुछ हो भी सकता है, लेकिन हमारा असली घर हमारा अंतःकरण है और हमारे अंदर विवाद रहित, द्वंद्व रहित, कलह रहित स्थिति होनी चाहिए। अगर हम अंदर अंदर कलह में पड़े हुए हैं, किसी से ईर्ष्या द्वेष कर रहे हैं, राग मोह कर रहे हैं, अहंकार आसक्ति में पड़े हुए हैं, तनाव में खिंचे खिंचे रहते हैं, तो बाहर का बहुत प्रेम होते हुए भी हम अंदर से दुखी रहेंगे। इसलिए भीतर हमारे अंदर प्रेम, शांति, स्थिरता, निश्चिंतता होनी चाहिए। जैसे कि एक घर में पांच लोग हों और एक लड़का कहे कि हमें पूड़ी खाना है, दूसरा कहे नहीं हमको पूड़ी उड़ी नहीं खाना, खिचड़ी खाना है, तीसरा कहे नहीं खिचड़ी नहीं खाना, हमको तो हलवा खाना है, चौथा कहे नहीं हमको हलवा खिचड़ी पूड़ी से कोई मतलब नहीं, हमको तो मालपुआ खाना है, और पांचवा कहेंगे नहीं हम ये सब नहीं खाएंगे, हमको तो रोटी खाना है।
अब इन सब की अलग-अलग इच्छाएं अब कहाँ तक घर की मालकिन पूरा करेगी? तो साहब कहते हैं अगर ऐसा हो तो उनको एक-एक चाटे लगाओ और सबको शांत करो। तो ये बाहर चाटे लगाने की बात नहीं, अंदर हमारे पांच हैं ना, आँख, नाक, कान, जीभ, चाम, ये सबके पांच बेटे हैं। कोई भी हो, नर नारी, जवान बूढ़ और बच्चे, सबके पास पांच ज्ञानेंद्रियां जो हैं, ये हमारे पांच बच्चे हैं। आँख कहती है कि मुझे रूप चाहिए, सुंदर सुंदर रूप, नर नारियों के रूप, पेड़ पौधों के रूप, पशु पक्षियों के, नदी झरनों के और प्रकृति के अनेक, मुझे सुंदर सुंदर रूप चाहिए। अब कान कहता है कि चाहे जितने अच्छे रूप हों, मुझे रूप रूप से कोई मतलब नहीं है, और मुझे तो शब्द चाहिए, अच्छे अच्छे गीत चाहिए, राग रंग के गीत चाहिए और अच्छी अच्छी आवाज़, सारे गामा पाधानी और अनेक बाजों के और अनेक नर नारियों के, मुझे तो गीत चाहिए, शब्द चाहिए। देखो अब आँख को जो चाहिए कान से कोई मतलब नहीं, कान को जो चाहिए आँख से कोई मतलब नहीं, लेकिन इन दोनों को, इन दोनों को जो चाहिए तीसरे से कोई मतलब नहीं। नाक कहती है नहीं, मुझे ना रूप ना शब्द, मुझे तो सुंदर सुंदर गंध चाहिए, सुगंध, चमेली का, चंपे का और गुलाब का, अमुक अमुक का सेंट चाहिए। एक सज्जन थे, वे कहते थे कि मैं जब तक रात में बिस्तर पर सेंट छिड़क नहीं लेता हूँ तो मुझे नींद नहीं आती है। अब कोई सेंट का ही इतना आशिक हो गया है कि उसको नींद ही नहीं आवे, कि क्या तमाशा है। अरे बिस्तर पे जाओ, साफ सुथरा आपका बिस्तर हो, मस्त लेटो और नींद आ जाए, सोते रहो रात भर। ऐसी तैयारी होनी चाहिए मन की निश्चिंतता और प्रसन्नता की। और त्वचा कहती है कि नहीं, मुझे रूप और शब्द और गंध नहीं, मुझे तो कोमल स्पर्श चाहिए। और जीभ कहती है कि मुझे चारों नहीं चाहिए, मुझे तो सटरस व्यंजन चाहिए, खट्टा मीठा चरफरा नमकीन कसैला, कोई भी, ये सब का आनंद चाहिए। अब इन पांचों को पूरा करते करते आप हैरान होंगे ना, इसलिए दमन करें इनका, जो उचित हो, जो कल्याणकारी हो वो करें। ऐसे घर परिवार की भी बात है, यहाँ पर दमन नहीं चलता है, प्रेम चलता है। क्रोध से क्रोध को जीता नहीं जा सकता है, प्रेम से क्रोध को जीता जाता है। अपने आप पर तो हम, अपने जीवन पर तो पूर्ण अनुशासन, कड़ाई रख सकते हैं, लेकिन कोई चाहे, चाहे कि अपने बच्चों पर, पत्नी पर, पति पर या सास या बहू पर हम कड़ाई करके उनको जीत लेंगे और उनको अपने अनुसार बना लेंगे, ऐसा नहीं होता है।
यहाँ तो प्रेम से ही दिलों को जीता जाता है। बाहर जीतने के लिए बड़े-बड़े टैंक, तोप, गन आदि आदि सामरिक संसाधनों की ज़रूरत होती है, लेकिन लोगों के दिलों में अगर राज करना है तो हमें दया, क्षमा, प्रेम और करुणा की ज़रूरत पड़ेगी। इसलिए हम सब लोग इन चीज़ों का उपयोग करें, तभी parivarik Prem रहेगा। और जिस परिवार में प्रेम नहीं है वो परिवार नरक होता है। इसीलिए छोटों को प्यार, बड़ों को सम्मान और बराबर वालों को प्रेम, ये तीनों एक ही धातु के अलग-अलग शब्द हैं, भाव तीनों में एक ही है। आज बड़ों का आदर घट रहा है और छोटों को संस्कार नहीं मिल रहा है। कहने की तो बात है कि हम बच्चों से बड़ा प्यार करते हैं, साहब बच्चे हमारी ज़िंदगी हैं और बच्चों के भविष्य को बनाना है, ये शब्द केवल रह गए हैं, लेकिन क्या बना रहे हैं? उनको हम मशीन बना रहे हैं नोट कमाने की। उनको हम ना दया सिखाते हैं, ना प्रेम सिखाते हैं, ना सहनशीलता, ना धैर्य, ना संयम और ना विनम्रता और ना पवित्रता देते हैं, ना आत्मज्ञान सिखाते हैं। क्या उनके भविष्य को हम बना रहे हैं? केवल रुपए दे करके कोई व्यक्ति सुखी हो सकता है? इसलिए ज़रूरत है कि बच्चों को अच्छे संस्कार मिलें, सबके प्रति सद्भाव होना चाहिए, बड़ों को आदर मिले। एक बूढ़ा पिता था, उसने अपने बच्चे से पूछा कि बेटा अभी जो आया था कौन था? तो धीरे से कुछ बुदबुदा करके बोला कि फलाने थे। पिता नहीं सुन पाए। उन्होंने कहा कि बेटा कौन? तो जोर से डपट पड़ा बेटा, कहा जब अंधे बहरे हो गए हो, नहीं सुनते हो, तो क्या बैठे बैठे टें टें करते रहते हो, चुपचाप बैठे रहो, क्या करना है तुमको। अब एक बार पिता पूछ लिया तो इतना जोर से डपट पड़ा, अंधे बहरे और टें टें करने वाला कह दिया। तब पिता कहता है कि बेटा जब तू छोटा था, मेरी गोद में बैठ कर के ऊपर छप्पर पर बैठे हुए कौवे को तू पूछता था कि पापा ये क्या है, तो मैं कहता था बेटा कौवा है। और फिर तू पूछता था क्या है, मैं फिर पुनः वही प्यार से कहता था कौवा। इस प्रकार तू पचासों बार पूछता था, मैं पचासों बार उतने ही प्रेम और स्नेह से तुझे बताता था, मैं नहीं घबराया कभी। और एक बार मेरे पूछ लेने पर कि बेटा कौन आया था, तू इतना ज़्यादा उबल गया। इतना सुनते ही लड़का तो अब पानी पानी हो गया। अब उसको होश आया कि मैंने क्या कह दिया। वो रोने लगा, आकर के पिता के चरणों में गिर पड़ा। तो हम थोड़ा सा सहनशील बने।
बच्चों में संभावना दिखती है, बच्चों का चेहरा कोमल होता है, वे मासूम होते हैं, आग्रह रहित होते हैं, इसलिए बच्चों को पालना सरल होता है। वृद्धों में वो मासूमियत नहीं होती है, उनका चेहरा रुखड़ा होता है, वे ज़िंदगी को लंबा जी आए हैं, उनके पास अनुभव है, आ वो बड़े हैं, हमको उन्होंने जन्म दिया है, वे अपना अधिकार मानते हैं हम पर, इसलिए वे कुछ कह सकते हैं। अगर हम अपने मन को सरल, सहनशील, विनम्र बना करके नहीं रखेंगे तो वो हमारे अंदर तुरंत उनकी बातों के प्रति अहंकार जग जाएगा और ये अहंकार हमारे लिए बहुत खतरे की झंडी है। हम पिता को तो एक बार चुप करा सकते हैं, लेकिन हमारा भी बच्चा कोई है और वो सारा बदला लेगा थोड़े दिनों में। एक घर की एक बहू थी, तो घर में तीन सदस्य थे, चार थे, एक छोटा बच्चा भी था। तो बहू थोड़ा सा आधुनिक मॉडल की थी, बड़ी तेज तर्रार। तो अपने पति से उसने कहा कि देखो जी, तुम्हारे पिताजी ये दरवाजे पर बैठे रहते हैं, खांसते रहते हैं, उनको मैं भोजन जब थाली में देती हूँ तो खांसते हैं तो उनके आँख से पानी, नाक से पानी गिरता है, थाली उनकी मांजने का मन नहीं होता है और दरवाजे पर ये ठसर ठसर करते रहते हैं, हमको अच्छा नहीं लगता है। ऐसा करो कि उनकी खाट पीछे घर के गौशाला है, वहाँ डाल दो और घेर देंगे एक टाटी से और वहीं रहें और उनको वहीं अच्छा लगेगा। तो उसके पति ने कहा कि नहीं, पिताजी का घर है और उन्होंने हमें पाल पोस के बड़ा किया है, ऐसा करना उचित नहीं है। तो कहें फिर उचित नहीं है तो फिर ठीक है, अपने पिता को ही लेकर के रहो, मैं जाती हूँ। तुरंत उनका एक बार में ही हिसाब। तब क्या करे, वो उसको भी सोचना पड़ता है कि पिताजी तो चार दिन के मेहमान हैं, मुझे ज़िंदगी तो इसके साथ काटना है, चल भाई तेरी ही जीत सही। तो पिताजी से कहता है आकर के कि पिताजी आपको बाहर बच्चे भी परेशान करते हैं, हल्ला गुल्ला भी होता है, गाड़ियों का धूल गर्दा भी आता है, आपको पीछे लगा देते हैं, वहाँ ठीक रहेगा, एकांत रहेगा। पिता को तो अच्छा नहीं लगा, लेकिन कर भी क्या सकते थे। ठीक है बेटा, तो पीछे गौशाले में घेर करके टाटी डाल दिया गया खाट उनकी। तो अब भोजन देने की बात आई तो दो चार दिन तो थाली में देती रही, लेकिन फिर एक दिन कहती है बहू कि देखो तुम्हारे पिताजी ये आँख नाक का पानी चुआ देते हैं और उसी में थाली बड़ी बदरूप दिखती है, मुझे मांजने का मन नहीं होता है। ऐसा करो कि कुम्हार के घर से मिट्टी के प्याले मंगवा लो और उसी में दे देंगे, खा करके वो पिछवाड़े फेंक दिया करेंगे, मांजने की झंझट नहीं रहेगी। क्या हर्जा है इसमें? और मिट्टी के बर्तन में खाने से तो शरीर भी ठीक रहता है।
तो उन्होंने कहा नहीं, पिताजी के साथ ऐसा बर्ताव करना ये बिल्कुल गलत हो जाएगा। कहा गलत गलत कुछ नहीं होगा, तुम जो मैं कहती हूँ वो मानो। अंततः मानना पड़ा। एक हजार मिट्टी के प्याले एक साथ मंगवा लिए गए, रोज रोज उसमें भोजन दिया जाने लगा और बूढ़े बाबा खा करके पीछे घूर में फेंक देते थे। तो ये हरकतें उनका एक छोटा सा बच्चा था जो अभी छः सात साल का था, देखता था, तो उसको अच्छा ना लगा। लेकिन अब माता पिता को कैसे समझाता? तो वो पिछवाड़े से जो घूर पर जूठे प्याले पड़े रहते थे, बीन बीन करके ला करके एकांत अपने कमरे में वो रखता जाता। करीब तीस चालीस प्याले हो गए थे। एक दिन उसकी माँ वहाँ सफाई करने के लिए गई, देखी तो यहाँ बहुत सारे जूठे प्याले पड़े हैं। तो बच्चे से पूछी, बेटा तू ये क्या करता है, क्यों ये जूठे गंदे प्याले यहाँ ला करके रखा है? अरे अगर तुझे खेलना है तो हम नए प्याले दे देते हैं। तब तक पिताजी भी आ गए। तब दोनों माता और पिता को सामने देख करके कहता है वो बच्चा कि पिताजी, माताजी, आप लोग धनी आदमी हैं, आपके पास ज़्यादा पैसे हैं और बाबा जी को खिलाने के लिए आप लोगों ने एक साथ एक हज़ार प्याले मंगवा लिए हैं। जब आप बूढ़े होंगे, मैं जवान होऊंगा, कौन जाने मेरे पास इतने पैसे ना रहें तो मैं कैसे मंगवा पाऊँगा। तो आपके बुढ़ापे के लिए सारे प्याले रिजर्व रहेंगे और उस समय मैं इन्हीं प्यालों में आप लोगों को भोजन दूंगा। इतना सुनते ही वो दोनों पति पत्नी के पैरों के नीचे की धरती मानो सरक गई, उनके रोंगटे खड़े हो गए। और उन्होंने पत्नी से कहा कि देखो बच्चे के संस्कार बिगड़ रहे हैं और पिताजी को तुरंत घर में लाओ, उनको थाली में भोजन दो, नहीं तो हमारा जीवन बिल्कुल खतरे में जा रहा है। तुरंत पिता को लाया गया, उनका सम्मान किया गया और फिर घर की स्थिति बदल गई। तो इस प्रकार से हमें परिवार में जीना आना चाहिए। यही तो देवी देवता हैं। जो सच्चे देवी देवता हैं इनको हम आदर नहीं देते, प्रेम नहीं देते, सम्मान नहीं देते, इनको देवी देवता मान नहीं पाते। और जो जड़ है, जो मिट्टी है, जो पत्थर है, जो लकड़ी है, जो कागज फोटो है, उसमें हम देवी देवता की कल्पना करते हैं। कैसी विचित्र बुद्धि। जहाँ जीव है उन जीवों को मार करके खाते हैं, और जहाँ जड़ है, मिट्टी पत्थर है, उन पुतलों को पूजते हैं। ये हमारी बुद्धि की बलिहारी है कि नहीं? अरे पूजा करने के लोग ये देखो सब देवी देवता प्रत्यक्ष हैं, इन्होंने जन्म देकर पाल पोस कर बड़ा करके हमें इतना योग्य बनाया है और हमें इतना योग्य बना दिए, और हमारी योग्यता का फल यही हो कि इनको हम अयोग्य मानने लग जाएं।
यही है हमारी बुद्धि की बलिहारी। ये वर्तमान समाज का ये बहुत बड़ा दोष है और इस बहिया में पढ़ कर के हम अपने ही सभ्यता, संस्कृति और परिवार को खोएं नहीं, नहीं तो चार दिन में ये हमारे ऊपर पूरी तरह से आएगा। और जिस गति से हमारा ये समाज बदला है, हम बदले हैं जिस गति से, आगे आने वाला जो समाज आएगा, हमारे बाल बच्चे और तेज़ी से बदलेंगे और तेज़ी से हम पर वे हावी हो करके हमारे सिर पर वे सारा दुष्चक्र ला करके छोड़ेंगे। इसलिए परिवार में प्रेम होना चाहिए। ये स्वर्ग को स्थापित करना है। स्वर्ग कहीं बाहर नहीं मिलता है। चाहे जितना धन दौलत हो जाए, चाहे जितना हम बने ठने हों, लेकिन परिवार में प्रेम के बिना सब बेकार होता है। और सूखा रूखा खाते हुए, छोटे से मकान में रहते हुए अगर घर में हंसी खुशी का कहा कहा मच रहा, चहल पहल मची है, अतिथियों का, संत गुरुजनों का, छोटों बड़ों का प्रेम, सम्मान, स्वागत, सत्कार हो रहा है, इससे बढ़कर और क्या स्वर्ग हो सकता है। इसलिए चीज़ों के लिए बहुत लालायित नहीं रहना चाहिए। एक दूसरे के लिए प्रेम, दिल में खुशियाँ, एक दूसरे के प्रति सद्भाव हो, ये है स्वर्ग। ये जिंदगी का एक जो सुख होना चाहिए, ये असली सुख है। और अंतिम बात है कि जो अंतिम सुख है, man ki shanti. धन भी खूब हो, शरीर भी स्वस्थ हो, परिवार में प्रेम भी हो, लेकिन अगर मन में शांति नहीं है तो फिर हमारा जीवन तो भी अधूरा है। शांति कैसे मिलेगी? देखो ना, चाहे जितना चीज़ें हो, लोग हों और प्रेम भी हो, स्वस्थ हों, लेकिन कुछ ऐसी बातें होती हैं जो हमारी शांति को वो भंग करते रहते हैं। वो हैं हमारे मन के उद्वेग, मन के ही अंदर के अवगुण, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, आसक्ति, ये हमारे अंदर होते हैं। इनको हमें पहचानना चाहिए। अगर इनको हम नहीं मिटाएंगे तो घर में नहीं, बाहर समाज में ही नहीं, देश में हमें सब अपनी गोद में उठा लेना चाहें और सब प्यार करें, सब फूल का हार हमें पहनाते फिरें, लेकिन अगर हमारे अंदर क्रोध है, अहंकार है, काम वासना से हम जल रहे हैं, तो फिर हम सुखी नहीं रहेंगे। इसलिए बाहर का सिस्टम ठीक होते हुए भी हमें अंदर के सिस्टम को ठीक करना है, मन को, और तभी man ki shanti अस्थायी रूप से आएगी। और ये वाली बात अगर ठीक है ना, तो बाहर एक बार धन कम हो, हम थोड़ा सा रोगी बीमार भी हो जाएं तो कोई हर्ज नहीं, और लोग भी एक बार हमारी अवहेलना कर दें, बात न माने तो क्या फ़र्क पड़ता है। कौन हमें सब लोग आदर करते रहेंगे, और हम कितना सबकी बात मानते फिरते हैं। ठीक है, नहीं मान रहे हैं कोई हर्ज नहीं, उनका अपना मन है। ऐसा सोच करके हम अंदर में ठोस रहें, मजबूत रहें। हम इतने दीन कमज़ोर ना हो जाएं कि कोई हमारी एक बात ना माने तो हम दुखी हो जाएं।
क्यों माने हमारी बात? काहे को हम अपने आप को इतना ज़्यादा महत्व दे रहे हैं कि हमारी सब लोग बात मानते ही फिरें? सबका अपना अपना विचार है, अपने ढंग से जिएंगे। हम स्वयं सही जिएं, सही बात लोगों की मान लें, सबको प्यार स्नेह देते फिरें, बस हमारे लिए चारों तरफ फूल बिखरे हैं। कहावत है ना कि हम सब तरफ चाम बिछा करके चल नहीं सकते हैं, लेकिन अपने ही पैर में चाम का जूता पहन लें तो जहाँ जाएं हम इस धरती पर मानो चाम बिछा हुआ है, जहाँ पैर रखेंगे वही जूते पर हमारा पैर रहेगा और कोई खतरा नहीं। इसी प्रकार हम सबको सुधार करके तब हम सुखी बनेंगे, संभव नहीं है। अपने को सुधार लें, बस आनंद ही आनंद है। हम सुधरेंगे, जग सुधरेगा। ये आचार्य श्री राम शर्मा शांति कुंज वाले का जो बहुत एक संत थे, अच्छे बहुत निराले पुरुष थे, उन्होंने एक सूत्र दिया था, हम सुधरेंगे जग सुधरेगा। तो बहुत अच्छी बात है, हम सुधरें, अपने आप को सुधारें, अपने स्वभाव को, विचार को, कर्मों को, अपने सिद्धांतों को जब सुधार करके चलेंगे तो फिर कोई दुख नहीं। तेरा बैरी कोई नहीं, तेरा बैरी फैल, अपनी फैल मिटाए ले, गली गली कर सैल। तो मैंने आप लोगों के बीच काफ़ी देर तक कुछ बातें रखी इन चार मुद्दों पर कि शारीरिक स्वास्थ्य, आर्थिक मजबूती, parivarik Prem और man ki shanti, इन चारों को हम सबको पूरी तरह से ठीक करना चाहिए, मजबूत करना चाहिए, जिससे हमारे जीवन में दुख, चिंता और शोक का सामना ना करना पड़े। बस अपनी बातें मैं यहीं पर समाप्त करता हूँ। बोलिए सदगुरुदेव की जय। हमारे बीच परम पूज्य श्रद्धेय संत श्री vikas saheb जी विराजमान हैं। आप Kabir ashram baigawan Kaushambi आश्रम में रहते हैं और आपके नेतृत्व में वहाँ कुछ संत और एक बड़े क्षेत्र में भक्तों का रहना होता है और यहाँ सौभाग्य से आप पधारे हैं, तो हम सब आपके मार्मिक विचारों से लाभान्वित हों।